आप लोग सोच रहे होंगे कि इस तरीके के प्लेन छोटे-छोटे बेकार कतरन से आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो यस गाइस, आज मैं यूज़ करने वाली हूँ ये छोटे-छोटे से कपड़ों का जो कि प्लेन है, और इससे मैं इतना मस्त सा डांसू वाला डीआईवाई बनाने वाली हूँ ना, जो आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपके पास भी है इस तरीके की बेकार कतरन और आप सोच रहे हैं कि इसका क्या इस्तेमाल होगा, इसे फेंक देंगे, तो बिल्कुल मत फेंकना। मैं आज आपसे इसी का मस्त आइडिया शेयर करूंगी और वो आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको Video अच्छा लगे, यूजफुल लगे तो Video को लाइक करना, शेयर करना और आप चैनल पर नए आए हैं तो SCBRIBE करना बिल्कुल मत भूलना। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं हम आज का Video.
तो देखिए इस तरीके के जो कतरन थी उसे मैंने ले लिया है और इसे मैंने सीधा कर लिया है। जो भी टेढ़ा मेढ़ा हिस्सा था उसे कट करके निकाल के इक्वल कर लिया है। और फिर मैंने लिया है फोम, जो मेरे पास सिल्क टाइप का फैब्रिक है, मतलब कि जो ब्रॉकेट टाइप का है, उसे मैंने ऊपर की तरफ रखा है और नीचे की तरफ मैंने प्लेन जो सिंपल कपड़ा था अस्तर जैसा उसे रखा है। और फोम के जो टुकड़े हैं, अगर आपके पास नए कपड़ों में निकले हैं या किसी चीज़ में आए हुए हैं, तो अगर आपने उसे संभाल के रखा है तो आप उसका यूज़ कर लीजिए, या तो फिर आप राइस बोरी का यूज़ कर सकते हैं। अब इस तरीके से देखिए तीनों को मैंने दो साइड से सिलाई करी, उसके बाद दोनों साइड से इस तरीके से सिलाई करके क्विल्ट बना लिए हैं। अब एक साइड से मैं थ्री इंच पर मार्क करूँगी और यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ एक साइड पर सीधा करके वहाँ से भी मैं 5.5 इंच पर मार्क करूँगी इस तरीके से। तो अब यहाँ पर देखिए मैं 5.5 इंच और एक साइड से 3 इंच इस तरीके से कट कर लूँगी। तो ये इस तरीके के बहुत सारे पीस मैं रेडी कर लूँगी। तो ये टोटल मैंने 8 पीस रेडी करे हैं लंबे वाले, और इसके बाद इससे भी छोटे जो कपड़े के टुकड़े थे उसमें से मैंने क्विल्ट बनाकर और भी थ्री बाय फोर इंच के और भी पीस रेडी कर लिए। और ये भी मैंने टोटल 8 पीस ही रेडी करें, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि इसी कलर के हमें लेनी है, जो भी मेरे पास टुकड़े थे कपड़ों के उनमें से मैंने बनाकर रेडी कर लिए हैं। तो दोनों में से एट एट पीस यानी कि टोटल 16 पीस लिए हैं। अब देखिए एक छोटा और एक बड़ा, इस तरीके से मैंने उसके कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से इन टुकड़ों को ज्वाइंट कर लिया है। उसके बाद देखिए इस तरीके से मैं ये दो लाइन को ज्वाइंट करूँगी। तो हमें बस, अ, दोनों राइट साइड को अंदर की तरफ रखकर इस तरीके से ज्वाइंट कर लेना है। तो ये मैंने ज्वाइंट कर लिया है। अब हमें लेनी है इसी के साइज़ की एक ज़िप, और ज़िप को हम इसके ऊपर उल्टी रखेंगे और फिर सीधी सिलाई करके अटैच कर लेंगे। उसके बाद इसे सेकंड साइड पर टर्न करना है और यहाँ पर हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ एक साइड पर हमारी ज़िप अटैच हो चुकी है। अब हमें जो कपड़े का दूसरा लाइन थी, मतलब, अ, रेडी करी हुई दूसरी लाइन थी, तो उसे हम अटैच करेंगे। तो यहाँ पर ये वाला कलर अच्छा लगेगा ऐसा सोचकर मैंने चेंज करके ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर अटैच करूँगी। तो ये मैंने अटैच कर लिया है जिप के साथ। अब यहाँ पर भी हम प्रेस स्टिच कर लेंगे।
अब इस लाइन के साथ एक और लाइन मैंने अटैच करी, उसके बाद एक और इस तरीके से जो भी बाकी बचा हुए टुकड़े थे उन सभी लाइनों को मैंने यहाँ पर अटैच कर लिया है, एक लाइन को छोड़कर। और फिर मैंने यहाँ पर जैसे पहले करी थी वैसे ही ज़िप को अटैच कर लिया और फिर जो बची हुई लाइन थी उसे भी अटैच कर लिया। इसके बाद मैंने इस तरीके की दो छोटी-छोटी स्ट्रिप बना ली हैं और इन दो स्ट्रिपों को देखिए पहले हम इस तरीके से इस रेडी पीस को नाप कर देख लेंगे फोल्ड करके। और फिर यहाँ पर जो ज़िप थी, जो दो पीस वाली ज़िप थी ना, दो पीस के बाद आने वाली ज़िप, वहाँ पर अटैच कर देंगे दोनों साइड पर। इसके बाद हमें लेना है अस्तर के लिए कपड़ा, तो आप कोई भी नया या पुराना आपके पास जो भी अवेलेबल है वो कपड़ा ले लीजिए इसी के साइज़ का। और फिर इसके राइट साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे अस्तर के कपड़े की, और राइट जो मेन कपड़ा है उसकी राइट साइड को अंदर की तरफ रखते हुए हम इस तरीके से चारों ओर सिलाई कर लेंगे। और जो ये छोटे-छोटे पीस हमने जॉइंट करे थे ना, उसमें मैंने अलग से अस्तर नहीं लगाया था, आप चाहें तो वहाँ पर भी पहले ही अस्तर लगा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से ये मैंने पूरे चारों ओर सिलाई करके अटैच कर लिया है और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था साइड में उसे कट करके निकाल दिया है। अब किसी भी एक ज़िप को हम ओपन करेंगे और वहाँ से इसे हम सीधा कर लेंगे, अच्छे से इसके कॉर्नर निकाल लेने हैं। तो देखिए ये इस तरीके से मैंने रेडी कर लिया है। उसके बाद देखिए हम इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे। जो ज़िप वाला हिस्सा था ना, जो दो पीस अटैच करेंगे वो वाली ज़िप के पास है जहाँ पर हमने दोनों साइड स्ट्रिप भी अटैच करी है, वहाँ ऊपर की साइड से फोल्ड करना है और फिर नीचे की साइड से। तो नीचे की साइड फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने मार्किंग कर ली है और मार्किंग करने के बाद जो मार्किंग है उसके ऊपर हम एक सिलाई चला लेंगे, ताकि हमने अंदर अस्तर का एक ही फैब्रिक अटैच किया था तो हमारी ये जो पॉकेट है वो सेपरेट हो जाए। अब जो सिलाई करी है वहीं से हम वापस इसे फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद इस तरीके से साइड करके रखेंगे और यहाँ पर भी हम सिलाई करके इसे अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एकदम धीरे से आपको मशीन चलाना है क्योंकि थोड़ा सा फैब्रिक थिक होगा लेकिन बहुत इजीली चल जाता है यहाँ पर। लेकिन जब थिक हो ना कपड़ा तब मशीन फास्ट नहीं चलाना चाहिए, बहुत धीरे से आप सिलाई करेंगे तो अच्छे से आपका हो जाएगा। अब यहाँ दोनों साइड पर सिलाई हो गई। अब ऊपर वाले हिस्से पर भी साथ के साथ हम सिलाई कर लेंगे, यानी कि पूरे कपड़े में हमारी प्रेस्टीज हो जाएगी और अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए पूरे में मैंने इस तरीके से स्टिच कर ली है। अब जो साइड में हमने स्ट्रिप अटैच करी थी ना, वहाँ पर हम डोरी को इस तरीके से बांध लेंगे। और आप चाहें ना तो स्ट्रिप अटैच ना करना चाहें तो सीधी डोरी ही यहाँ पर आप अटैच कर सकते हैं, जिससे कि बाहर की साइड सीधी डोरी ही दिखेगी। अब मैंने यहाँ पर इस तरीके से ऊपर वाले कपड़े को फोल्ड कर लिया है बीच से और इसका सेंटर निकाल लिया है, मार्किंग कर लिया है। अब जो मार्किंग करी थी वहाँ पर हम इस तरीके से कट लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम मैग्नेट बटन फिक्स करने वाले हैं। अगर आपके पास मैग्नेट बटन नहीं है तो आपको पहले ही अस्तर वाले कपड़े में वेलक्रो अटैच कर लेना है, या तो फिर आप अभी भी वेलक्रो को अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैग्नेट बटन का एक हिस्सा हमारा यहाँ पर अटैच हो चुका है।
इसके बाद इसका जो दूसरा हिस्सा है उसे हमें इसकी अपोजिट साइड पर अटैच करना है। तो इस तरीके से इसे हम फोल्ड करके रखेंगे। और देखिए इसका जो सेकंड यहाँ पर जो आ रहा है बटन, इसका जो सेंटर आ रहा है वहीं पर हम मार्किंग करके कट कर लेंगे और यहाँ पर दूसरा हिस्सा भी मैग्नेट बटन का हम फिक्स कर लेंगे। सेम जैसे ऊपर वाला किया था वैसे ही हम यहाँ पर भी मैग्नेट बटन को इस तरीके से फिक्स कर लेंगे। तो ये मेरा मैग्नेट बटन हो चुका है फिक्स और ये हमारा ब्यूटीफुल स्लिंग बैग बनकर रेडी हो चुका है। एकदम मस्त कलरफुल ट्रेडिशनल है ना, एकदम आसान तरीका बनाने का और एकदम वेस्ट मटेरियल का यूज़ करके आप बना सकते हैं। तो दोस्तों छोटे-छोटे बेकार कपड़ों का इस्तेमाल करने का ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Video आपको अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों Video को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो SCRIBE कर लेना। मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ, तब तक के लिए जय भारत।